Hello dear students, welcome to Magnet Brains. I am Salik, your maths educator, और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा भाई laws of exponents part 2। कुछ लॉज हमने पढ़ लिए थे पहले, बचे हुए लॉज आज हम कर लेंगे कवर, और इसके बाद जो हमारी एक्सरसाइज आएगी एक्सरसाइज 2, वो पूरी डिपेंड है laws of exponents पर। जी हाँ, लॉज ऑफ, ऑफ exponents पर और बेसिक ऑफ exponents पर। तो बेसिक ऑफ exponents मैंने आपको पहले पढ़ा दिया है, इंट्रोडक्शन वीडियो में आपको पढ़ाया था पूरा, बेसिक ऑफ exponents नाम से वीडियो थी जहां पर हमने कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर दिया था exponents के बेसिक के रिगार्डिंग, और उस पर ही डिपेंड थी पहली एक्सरसाइज। अब हम कर रहे हैं मेहनत दूसरी एक्सरसाइज के लिए। पार्ट 1 हो गया है, पार्ट 2 आज हो जाएगा। तो पार्ट 1 में हमने कौन कौन से लॉस कर लिए? पार्ट 1 में हमने भाई ये वाला लॉ पढ़ा है, बेस सेम होती है, मल्टीप्लाई होती है तो पावर ऐड हो जाती है, और बेस सेम डिवाइड होता है तो सब्ट्रैक्ट हो जाती है पावर। और हमने पढ़ा any non zero number raise to the power 0 equal to 1, right. और क्या पढ़ा? और हमने पढ़ा बेस सेम होती है, इक्वल टू साइन लगा हुआ है तो पावर इक्वेट कर देते हैं, पावर इक्वल होती है, इक्वल टू का साइन लगा हुआ है तो बेस इक्वेट कर देते हैं। ये सारी बात हमने पढ़ी और बहुत सारे हमने क्वेश्चंस भी करे। अब बढ़ेंगे हम आगे, देखते हैं आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं। Class 7 maths exponents in chapter, exponents and power chapter की बात हो रही है। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains अकेला इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड कर रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्स सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। हर कोर्स सेट में आपको मिलता है ncert question, conceptual videos, daily practice problems, most important questions, multiple choice questions और one shot revision, quick revision, 15-15 minute में पूरे पूरे चैप्टर रिवाइज करा दिए गए हैं। ये वाली वीडियोस भी आपको मिल जाती हैं और आपको मिल जाता है लाइव सेशंस। जी हाँ, लाइव सेशंस आपको मिलते हैं जहाँ पर आप रियल टाइम में रियल टीचर से अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हैं। और ये सब कुछ अवेलेबल है CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board के लिए। और ये सब कुछ मिलेगा आपको हमारी वेबसाइट पर W W W dot magnet brains dot com, हमारी ऐप पर सेम नेम से ऐप है प्ले स्टोर पर, और हमारे यूट्यूब चैनल पर भी। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा। और वेबसाइट पर नोट्स भी अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करिए, पहुंच जाइए वेबसाइट पर, ग्रैब कर लीजिएगा नोट्स। चलिए बॉस शुरू करते हैं आज की class part 2 laws of exponents. जी हाँ, पहला लॉ जो आज की वीडियो का है वो है power of power, laws of exponent third, power of power, power के ऊपर पावर। मैंने पिछली वीडियो में भी इसका जिक्र किया था और क्वेश्चंस को मैंने आपसे कहा था कि ये क्वेश्चंस को इजी बना देता है। पावर ऑफ पावर मतलब जैसे कि ये है 6 की पावर 2 और इस पूरे की पावर 4, तो पावर की पावर से मल्टीप्लाई हो जाएगी, बेस वही रहेगी, पावर से पावर की मल्टीप्लाई होकर जो आंसर आएगा वो बन जाएगी न्यू पावर। बात समझ में आई? अब इसको करते हैं भाई एक बार रिड्यूस, मतलब एक बार इसको हम समझ लेते हैं कैसे बना, कैसे हुआ, इसके पीछे की वर्किंग क्या है। तो 3 की पावर 2 की पावर 3, ध्यान से देखो ये क्या है, 3 की पावर 2 और इस पूरे की पावर है थ्री, इस पूरे की पावर है थ्री, ध्यान से देखिए थ्री की पावर टू और इस पूरे की पावर है बॉस थ्री, राइट। थ्री की पावर टू पूरे की पावर थ्री, मतलब इस पूरे की मल्टीप्लाई इससे खुद से तीन बार हो रही है, इसकी मल्टीप्लाई इससे ही तीन बार हो रही है। ऑल राइट स्टूडेंट्स, जी हाँ, तो थ्री की पावर टू की पावर थ्री मतलब इस, ये पूरी बेस है इसके लिए, इस, ये पूरी बेस है इसके लिए, इस पूरे की मल्टीप्लाई इससे ही तीन बार हो रही है, मतलब थ्री की पावर टू इंटू थ्री की पावर टू इंटू थ्री की पावर टू। तो क्या हो गया बॉस, बेस सेम थी, पावर ऐड हो गई, two plus two plus two, ये तो भाई लॉ वन है, सिक्स, थ्री की पावर क्या हो गया, सिक्स हो गया। सिक्स को आप क्या लिख सकते हो, टू इंटू थ्री, आप सिक्स को बहुत इजीली लिख सकते हो, यस और नो। सिक्स को आप लिख सकते हो टू इंटू थ्री। बात समझ में आ रही है? तो मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ थ्री की पावर टू की पावर अगर थ्री है तो टू इंटू थ्री हो जाएगा। यही बात यहां पर लिखी हुई है, देखिए थ्री की पावर टू की पावर थ्री, एक दो तीन, पावर एड, ये क्या है सिक्स, इसको आप लिख सकते हो, देखिए two plus two plus two मतलब टू की टू में टू तीन बार ऐड हो रहा है, तो two into three, two into three क्या होता है सिक्स। ऑल राइट, बात समझ में आई। कहने का मतलब ये है पावर के ऊपर अगर पावर होगी तो पावर की पावर से मल्टीप्लाई हो जाएगी, जो प्रोडक्ट आएगा वो हो जाएगी आंसर की पावर, बेस सेम रहेगी। बात समझ में आ गई। और a not equal to zero, मैंने आपको ये पहले भी बताया था, बेस जीरो नहीं होनी चाहिए। क्लियर है बिल्कुल, सारी बात समझ में आ गई है। तो इसको जल्दी से नोट कर लो, इसके बाद तो कुछ क्वेश्चंस करेंगे इस लॉ पर बच्चों। पिछली वीडियो नहीं देखी तो जाकर के देखिएगा और अप टू डेट रहिएगा सिलेबस के साथ। चलिए भाई कुछ क्वेश्चंस करते हैं इस वाले लॉ पर। ये रहा भाई question, simplify, simplify and write the answer in exponential form. बहुत बढ़िया, देखिए भाई क्या गिवन है, सेवन की पावर फिफ्टी और इसकी पूरे की पावर टू, सेवन की पावर फिफ्टी और इसकी पूरे की पावर टू। अब पावर के ऊपर पावर है, टेकिंग पावर ऑफ पावर वाला लॉ लग जाएगा, फिफ्टी इंटू टू, ये हो गया सेवन की पावर, सेवन की पावर हंड्रेड। ये सिंप्लीफाई भी हो गया और एक्सपोनेंशियल फॉर्म में आंसर भी आ गया। जो लॉ लगा है वो आपको लिखना पड़ेगा हमेशा, हर क्वेश्चन में। जिस स्टेप पर आप लॉ को यूज करते हैं उस स्टेप के अगेंस्ट आप मेंशन करेंगे। ऑल राइट, तो भैया ये आ गया आपका answer. Since a to the power m की power n equal to a की power m into n. All right, clear है? I hope you understood this very well students. All right, आ गया समझ में? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। इसको जल्दी से नोट कर लो प्यारे students, quickly note it down this.
ऑल राइट किड्स, चलिए बढ़ते हैं आगे। एक और क्वेश्चन आपका वेट कर रहा है, चलिए भाई सॉल्व करते हैं मिलकर के। टू की पावर माइ टू की पावर टू और इसकी पावर माइनस थ्री मल्टीप्लाई टू की पावर फोर और इस पूरे की पावर टू। माइनस थ्री के लिए बेस ये है, टू के लिए बेस ये है। इसको डील करते हैं, पावर के ऊपर पावर, पावर के ऊपर पावर, तो पावर की पावर से मल्टीप्लाई, और जो आंसर आएगा मतलब जो प्रोडक्ट आएगा वो हो जाएगी न्यू पावर, करेक्ट। ये वाला मल्टीप्लाई बीच में एज इट इज, टू की पावर फोर और पूरे की पावर टू, पावर के ऊपर पावर तो पावर की पावर से हो जाएगी multiply four into two. All right, four into two. All right students, तो टू की power two multiply by minus three minus six into four two ज़ा एट। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पर कौन सा लॉ लगा, पहले उस लॉ को मेंशन कर देते हैं। यहाँ पर लॉ लगा बॉस ये वाला, टेकिंग पावर ऑफ पावर वाला, ए की पावर एम की पावर एन, ए की पावर एम इंटू एन, ये वाला बच्चों, क्लियर है। चलिए भाई, टू की power minus six into two की पावर एट, बेस सेम है तो पावर्स हो जाएगी बेटा ऐड, बेस सेम है पावर हो जाएगी add, minus six plus eight. All right, two की power minus six plus eight को मतलब टू, टू की पावर टू मतलब option A, option A is the correct option. और यहाँ पर कौन सा लॉ लगा भाई, यहाँ पर कौन सा लॉ लगा, यहाँ पर लॉ लगा ये वाला, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन मतलब ए की पावर एम प्लस एन, ये वाला लॉ लगा। All right, two to the power two answer आ गया है। आसान सा ये क्वेश्चन, सिंप्लीफाइड एक्सपोनेंशियल फॉर्म क्या है इसकी, टू की पावर टू है। बात समझ में आ रही है? लॉज अगर आपको समझ में आ गए हैं, उनको अप्लाई करना आ गया है, तो क्वेश्चंस बहुत जल्दी सॉल्व हो जाते हैं, बहुत इजी क्वेश्चंस ये होते हैं। नोट कर लीजिएगा quickly students. All right kids, I hope you understood this very well. चलिए बेटा बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next question. Simplify the expression. Students simplify करना है, चलिए करते हैं। थ्री की पावर फोर मल्टीप्लाई सेवन की पावर टू मल्टीप्लाई इलेवन की पावर थ्री अपॉन ट्वेंटी वन की power two multiply one twenty one. Clear? अब कैसे करेंगे इस क्वेश्चंस को, इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे ध्यान से देखिए, अलग अलग तरह से आप कर सकते हो, जो भी आपके माइंड में आ जाए। मैं देख लेता हूँ मेरे माइंड में क्या आ रहा है इसको करने के लिए। मेरे माइंड में भाई देखो, लॉज लगाए करना है तो भी हो जाएगा, बिना लॉ लगाए करेंगे तो लॉ जब भी लगेंगे लेकिन कम लॉ लगेंगे। कैसे करेंगे भाई देखिए, थ्री की पावर फोर as it is, seven की power two as it is, eleven की power three as it is, upon twenty one square. Twenty one square को आप लिख दो twenty one into twenty one, clear. One twenty one को आप लिख दो इलेवन की पावर टू, इलेवन की square one twenty one, you know very well. बात समझ में आ गई है। अब देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर, थ्री की पावर फोर ट्वेंटी वन। अगर मैं थ्री की पावर फोर को ऐसे लिख दूं, थ्री की पावर फोर को लिख दूं three into three into three into three, और सेवन की पावर टू को मैं लिख दूं इस तरह से सेवन इंटू सेवन, तो कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, जैसे चाहे वैसे कर लें आप। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, करेक्ट आ रहा है समझ में। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, क्लियर। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, आ रहा है समझ में भाई। वीडियो बैक करके आप देख सकते हो मैं किससे क्या कट कर रहा हूं। ऊपर क्या बचा बॉस, नीचे ये खत्म हो गया, ऊपर बचा थ्री इंटू थ्री। देखो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एक गया, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एक ट्वेंटी वन गया, क्या बचा थ्री थ्री बचा, इंटू इलेवन की पावर थ्री और डिवाइड में इलेवन की पावर टू, डिवाइड स्टूडेंट्स ऊपर ही कर लेता हूं मैं इसे, हाँ okay. Three into three, three into three into eleven की पावर थ्री अपॉन इलेवन की power two, all right. Three into three nine. अब देखिए इलेवन की पावर थ्री अपॉन इलेवन की पावर टू, आप इसको एक्सपेंड करके भी कट कर सकते हैं। कैसे, eleven into eleven into eleven upon eleven into eleven, ऐसे करके भी आप इसको कट कर सकते हैं लाइक this. क्या बचेगा, इलेवन बचेगा, नाइनटी नाइन आंसर। और आप यहाँ पर लॉ भी लगा सकते हैं, कैसे, इलेवन की पावर थ्री डिवाइड बाय इलेवन की पावर टू, तो नाइन इंटू बेस सेम है, डिवाइड हो रहा है तो पावर सब्ट्रैक्ट, नाइन इलेवन की पावर वन, इलेवन की पावर वन लिखे या ना लिखे, नाइन्टी नाइन आ गया आंसर। और स्टूडेंट्स आप ऐसे भी कर सकते हैं, कैसे, ऐसे इलेवन की पावर टू से पावर थ्री गई, खाली इलेवन बचा, ऐसे भी कर सकते हैं। ऑल राइट, बात समझ में आ रही है। तो अलग अलग तरह से अप्रोच आप लगा सकते हो, जो अप्रोच आपको अच्छी लग रही हो। बस ये देखना कि माइंड में रखना आप किस क्या कर रहे हैं, किससे क्या कट रहे हैं, काट रहे हैं, कट करने के बाद क्या आंसर आ रहा है, ये सब माइंड में रखना, अदरवाइज आपका आंसर गलत भी हो सकता है। ये हो गया पार्टीशन और 99 हो गया आपका आंसर। नोट कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स, एकदम शानदार सा बढ़िया सा ये question, note it down quickly. Okay kids, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
A raise to the power three raise to the power six, a raise to the power three raise to the power six, power के ऊपर पावर तो पावर की पावर से मल्टीप्लाई, ये हो गया बॉस एटीन। रूल कौन सा लगा है? ये लगा है ए की पावर एम की पावर एन, ए की power M N. All right kids, आसान सा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा आसान सा question, note it down quickly students. All right kids, बढ़ते हैं आगे। एकदम शानदार सा क्वेश्चन एक बार फिर से आपके इंतजार में। x की पावर सिक्स और इस पूरे की पावर थ्री अपॉन टू, x की पावर सिक्स और इस पूरे की power three upon two, power के ऊपर पावर, पावर के ऊपर पावर, तो पावर की मल्टीप्लाई पावर से, पावर ऑफ के ऊपर power, taking power of power, तो पावर की मल्टीप्लाई पावर से रूल लगा ये वाला, ए की पावर एम की पावर एन, ए की power m n. All right, अब देखिए भाई ये पूरा एक्सपोनेंट है। ओके, टू वन दा टू, टू थ्री दा सिक्स, कोई प्रॉब्लम? एक्स की पावर थ्री इंटू थ्री, एक्स की पावर हो गई नाइन, एक्स की पावर हो गई boss nine. All right, how easy it is, you can see कितना आसान था ये क्वेश्चन। ऑल राइट, आ रहा है समझ में भाई? जहां भी आप लॉ लगाएं उस लॉ को मेंशन जरूर करें, नोट कर लीजिएगा इसको जल्दी से बच्चों। ऑल राइट, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिएगा भाई, four to the power four divide by four raise to the power three into four raise to the power zero, four raise to the power four divide by four raise to the power three into any non zero number जिसकी पावर जीरो आंसर वन, जिसकी power zero answer one, a raise to the power zero, अगर ए जीरो के बराबर नहीं है, पावर जीरो है तो आंसर वन आ जाएगा। अब देखिए बोर्ड मास बी ओ डी पहले करेंगे डिवाइड, तो इसकी इससे डिवाइड कर लें पहले आप, फोर की पावर फोर की पावर फोर डिवाइड बाई फोर की पावर थ्री, तो फोर की power four minus three multiply one as it is, four की power three minus one one multiply one, four की पावर वन का मतलब वन, वन फोर की पावर वन का मतलब फोर और four into one four. All right, आ रही है बात समझ में? कौन सा रूल लगा है जल्दी से मुझे कमेंट करके यहाँ पर बताइएगा, कमेंट करके जल्दी से यहाँ पर बताइएगा कौन सा रूल लगा है यहाँ पर। लॉ, पिछली वीडियो में ये लॉ पढ़ाया गया था, कमेंट करके बताना इस वाले क्वेश्चन में कौन सा लॉ लग गया है। Note it down quickly students, I hope समझ में आ रहे होंगे सारे क्वेश्चंस आपको। Okay students, that's really great. बढ़ते हैं आगे।
Three raise to the power five, three raise to the power five into four to the power seven into five to the power eight whole की पावर जीरो। इसको करने के दो तरीके हैं भाई, एक स्मार्ट वर्क और एक हार्ड वर्क। अगर आप हार्ड करें, हार्ड वर्क करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे भाई, इसको आप सॉल्व करेंगे, थ्री की पावर फाइव का आंसर फाइंड करेंगे, फोर की पावर सेवन का आंसर फाइंड करेंगे, फाइव की पावर एट का आंसर फाइंड करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई लॉ लग नहीं रहा है, यहाँ पर अंदर मल्टीप्लिकेशन में कोई लॉ नहीं लग रहा है। इसका आप आंसर फाइंड करेंगे, आंसर फाइंड करने के बाद जो आंसर आएगा उसको रखकर जीरो करेंगे। अब आप सोचेंगे सर इतना बड़ा आंसर आ गया है, ये ठीक है, इसकी पावर जीरो, ये नॉन जीरो आंसर आया है, ये नॉन जीरो आंसर आया है, power zero, any non zero number raise to the power zero, answer one. और एक तरीका क्या है, एक तरीका है कि आप देखेंगे भाई अंदर चाहे कुछ भी हो, अंदर बस नॉन जीरो नंबर होना चाहिए, उसकी पावर जीरो तो आंसर वन, करेक्ट। एक तरीका यह है भाई। ऑल राइट, रीजन बहुत सिंपल, और मुझे पता है आप देखते ही समझ गए होंगे कि इसका आंसर भाई वन आएगा, इसका आंसर वन आएगा। अगर आप देखते ही समझ गए थे, क्वेश्चन को देखते ही समझ गए थे, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ऑल राइट, नोट कर लीजिएगा इसको क्विकली, आसान सा ये क्वेश्चन, क्लियर है बिल्कुल। चलिए बेटा, थ्री की पावर जीरो की पावर वन, थ्री की पावर जीरो और इस पूरे की पावर जीरो, आंसर, आंसर बड़ा सिंपल सा है, थ्री की पावर जीरो की पावर जीरो, कुछ भी हो अंदर पावर अगर जीरो है, अंदर थ्री की पावर जीरो है तो मतलब वन, वन क्या है, एक नॉन जीरो नंबर है, और पावर अगर जीरो तो आंसर वन। बात समझ में आई? ये लगा है लॉ, ए की पावर जीरो इक्वल टू वन, यहाँ पर base not equal to zero, एक बार और लगा है ये लॉ, ए की power zero equal to one, base not equal to zero. All right, याद कर लिया है, सेट हो गया है भाई। मैं जब आपको कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूं तो मैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपको कराता हूं ताकि एकदम से सेट हो जाए माइंड में, माइंड में हर चीज एकदम से सेट हो जाए, पढ़ने वाली सारी बातें माइंड में आ जाए, कंफ्यूजन जो भी हो सब हाथों हाथ ही क्लियर हो जाए। ओके स्टूडेंट्स, चलिए भाई दूसरा लॉ देखते हैं, multiplying power with the same exponents. Multiplying power with the same exponents मतलब क्या है, देखिए ए की पावर m इंटू बी की पावर m, क्या हो रहा है ध्यान से देखिए, बेस डिफरेंट पावर सेम है, बेस डिफरेंट पावर सेम, तो बेस की मल्टीप्लाई बेस से हो जाएगी, पावर वही रहेगी, बेस की मल्टीप्लाई बेस से हो जाएगी, पावर वही रहेगी, बेस नॉन जीरो होनी चाहिए, बेस नॉन जीरो होनी चाहिए। देखिए आप कैसे आया ये लो, थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू, थ्री की पावर टू का मतलब थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से दो बार, फाइव की पावर टू का मतलब फाइव की मल्टीप्लाई फाइव से दो बार। अब three into three five into five, इस थ्री की मल्टीप्लाई इस फाइव से कर दो, कर सकते हो आप आपस में किसी की कुछ भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, you know very well about the law. Three की मल्टीप्लाई इस फाइव से कर दो, तो थ्री इंटू फाइव Three into five, three into five की मल्टीप्लाई थ्री इंटू फाइव से हो रही है, थ्री इंटू फाइव की पावर टू। हुआ क्या है, बेस की मल्टीप्लाई बेस से पावर टू, बेस की मल्टीप्लाई बेस से पावर टू। देखिए थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू, आंसर क्या आएगा, थ्री की मल्टीप्लाई फाइव पावर टू मतलब फिफ्टीन की पावर टू आ गया आपका आंसर। सॉल्व करना चाहेंगे तो फिफ्टीन का square two hundred twenty five. All right, है ना आसान, बहुत ज़्यादा आसान है। और ये बना कहाँ से, ये बेसिक लॉ से बन रहे हैं, बेसिक एक्सपोनेंट के बेसिक से ही लॉज सब बन बन के आ रहे हैं। ऐसे करोगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, लॉज लगाओगे तो टाइम कम लगेगा। बहुत सारे क्वेश्चंस एक्सरसाइज वन में है, बहुत सारे क्वेश्चन एक्सरसाइज वन में है जो बिना लॉ के मैंने कराए थे, क्योंकि लॉज एक्सरसाइज वन के बाद आपको पढ़ाया गया था। लेकिन अब आप, आप अब आपसे लॉज करने आ गए हैं, लॉज समझ गया, समझ में आ गए हैं, लॉज लगाने आ गए हैं, तो आप जाइए, होमवर्क है, जाइए एक्सरसाइज वन खोलिएगा और क्वेश्चंस करिएगा with the help of laws. All right, वहां पर कहीं लिखा हुआ नहीं है ऐसा कि बिना लॉ के करना है या लॉ के करना है, उसमें लिखा है कि सॉल्व करो, तो आप लॉ लगा के भी सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि अब आपसे लॉज आ गए हैं। नोट कर लीजिएगा क्विकली। ऑल राइट स्टूडेंट्स, आ रहा है समझ में ना? जी हाँ सर। चलिए लॉ फाइव, ये मल्टीप्लाई का था बॉस, ऐसा ही ये डिवाइड का है। ए की बी से मल्टीप्लाई पावर सेम, तो ए की मल्टीप्लाई बी से, ए की बी से डिवाइड पावर सेम, तो ए की डिवाइड बी से, बात वही है। थ्री की पावर टू डिवाइड बाई फाइव की पावर टू मतलब थ्री अपॉन फाइव की पावर टू। ऑल राइट, थ्री की power two divide by five की पावर टू, इसका मतलब थ्री की डिवाइड फाइव से कर दो और पावर टू। बात समझ में आ रही है? देखिए दोबारा देखिए, थ्री की पावर टू डिवाइड बाय फाइव की पावर टू, इसका मतलब थ्री की पावर टू अपॉन फाइव की पावर टू, थ्री की पावर टू फाइव की पावर टू मतलब थ्री और फाइव दोनों की पावर टू, थ्री अपॉन फाइव की पावर टू। बात समझ में आ रही है? बड़ा आसान है भाई। Base all right, base different power same, और ये जो बेसिस हैं ये जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए। ऑल राइट, इसको आप नोट कर करिएगा, फिर हम क्वेश्चंस करेंगे इन वाले लॉस पर सॉल्व। ऑल राइट, अब कुछ क्वेश्चंस करेंगे इन लॉस पर सॉल्व। चलिए, what is the value of, value बतानी है किसकी, थर्टी की power thirty raise to the power three और इस पूरे की पावर टू डिवाइड बाय फाइव की power six. All right, thirty power of power, power के ऊपर पावर लगी हुई है तो पावर की पावर से डिवाइड, और ये five raise to the power six as it is. कौन सा लॉ लगा है भाई? लॉ लग गया है ये वाला, A raise to the power m की पावर एन, ए की power m n. All right, जी हाँ, थर्टी की पावर हो गई बॉस सिक्स, थर्टी की पावर सिक्स डिवाइड बाई फाइव की पावर सिक्स, थर्टी की पावर भी सिक्स, फाइव की पावर भी सिक्स, पावर सेम है, बेस डिफरेंट है, थर्टी डिवाइड बाई फाइव की पावर सिक्स। बात समझ में आई? बेस की बेस से डिवाइड हो गई। कौन सा लॉ लगा? ये वाला लॉ लगा है, बेस की बेस से डिवाइड हो गई, power same. Thirty divide by five का मतलब फाइव सिक्स थर्टी, सिक्स की पावर सिक्स, सिक्स की पावर सिक्स। कौन सा option? Option D is the correct option. बहुत ही शानदार क्वेश्चन। ऑल राइट स्टूडेंट्स, एकदम जबरदस्त ही क्वेश्चन है। ऑल राइट, ऑप्शंस थे सिक्स की पावर सिक्स, तो हमने लगा दिया भाई डी ऑप्शन। ठीक है, note it down quickly. All right kids, बेहतरीन समझ में आ रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। सारे क्वेश्चंस बिल्कुल क्लियर होते जा रहे होंगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना बच्चों। टू की पावर फाइव डिवाइड बाय बी की पावर फाइव, कितना आसान सा question, base different power same. Two की पावर फाइव डिवाइड बाय बी की पावर फाइव, तो two divide by b, base divide by base और पूरी पावर फाइव, मतलब टू अपॉन बी की पावर फाइव। ऑप्शन में ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, दोनों ही ठीक है। तो टू अपॉन बी की पावर फाइव ऑप्शन सी है भाई। ऑल राइट, ये वाला है क्लियर, आसान सा क्वेश्चन। लॉ कौन सा लगा भाई, कौन सा लॉ लगाया? ए की power m divide by b की पावर m, मतलब ए अपॉन बी की पावर m। जी हाँ, ऑल राइट, सिंपल सा आसान सा क्वेश्चन, नोट कर लीजिएगा जल्दी से। ओके किड्स, तो बढ़ते हैं आगे फिर। एक और क्वेश्चन ये रहा, बहुत शानदार क्वेश्चन, बहुत ही जबरदस्त ये क्वेश्चन है। टू ए क्यूब की power four into four a square की पावर टू। देखो थ्री ए क्यूब की पावर फोर है, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को। थ्री ए क्यूब और इस पूरे की पावर फोर, इस पूरे की पावर फोर का मतलब टू की पावर भी फोर और ए क्यूब की पावर भी फोर। ये बात समझ में आई? ए इंटू बी की पावर फोर है तो ए की पावर भी फोर और बी की पावर भी फोर। ऑल राइट, ये माइनस ये मल्टीप्लाई बीच में एज it is. इधर देखिए फोर ए स्क्वायर की पावर टू, तो फोर की पावर भी टू और ए स्क्वायर की पावर भी टू। ये बात समझ में आ रही है क्या? ये बात समझ में आ रही है क्या? हाँ सर, टू की पावर फोर, टू की पावर फोर को अभी ऐसे ही आप रहने दो, क्योंकि मैं एक शॉर्टकट मेरे दिमाग में आया है अभी अभी, मैं इसको ऐसे ही छोड़ रहा हूँ। क्यों, अभी समझाऊंगा आगे। ए की पावर थ्री की पावर फोर, इसका मतलब हुआ बॉस ए की पावर, पावर के ऊपर पावर, तो पावर की पावर से मल्टीप्लाई, ये मल्टीप्लाई वाला साइन बीच में एज it is, ये मल्टीप्लाई वाला साइन बीच में एज it is. Four की पावर टू, फोर की पावर टू को अभी ऐसे ही छोड़ दो, बताऊंगा क्यों कर रहा हूं मैं ऐसा। ये इंटू ए के पावर के ऊपर पावर, तो पावर की पावर से मल्टीप्लाई। ऑल राइट, कौन सा रूल लगा है यहाँ पर मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना, यहाँ पर कौन सा रूल लगा है मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताना। ऑल राइट, अब देखो बॉस, टू की पावर फोर मल्टीप्लाई फोर की पावर टू, मैं जो न्यूमेरिकल फैक्टर्स है वो पास पास रख रहा हूँ, मल्टीप्लाई एल्जेब्रिक फैक्टर को पास पास रख रहा हूँ, ए फोर थ्री द ट्वेल्व, लिटरल कोफिशिएंट एक साथ और न्यूमेरिकल कोफिशिएंट एक साथ, फोर थ्री द ट्वेल्व, टू टू द फोर। ये बात समझ में आ रही है? I hope ये बात समझ में आपके आ गई है, क्लियर। अब क्या करेंगे सर, देखिए यहां तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, बेस सेम है, आप ये देखिए बेस सेम है मल्टीप्लाई हो रही है, बेस सेम है मल्टीप्लाई हो रही है, तो पावर में पावर हो गई ऐड, बेस सेम है हो रही है मल्टीप्लाई, तो पावर में पावर हो गई ऐड। कौन सा लॉ लगा है मुझे आप यहां पर बताना। इसको मैं नहीं छेड़ रहा अभी, लेकिन मैं इसको एक काम कर सकता हूं, टू की पावर फोर है, फोर को मैं लिख सकता हूं टू की पावर टू, फोर को मैं लिख सकता हूं टू की पावर टू। भाई अगर आप ये नहीं लगाओगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, आप इसको भी सॉल्व कर लो, इसको भी सॉल्व कर लो, दोनों की मल्टीप्लाई कर लो, लेकिन मैं शॉर्ट में आपको क्वेश्चन कराने की कोशिश कर रहा हूं। फोर को लिखा मैंने टू की पावर टू ताकि मैं लॉ लगा के आराम से इसका काम कर लूं। क्या किया मैंने, टू की पावर टू लिखा फोर को, और इस पूरे के ऊपर टू एज इट इज, इस पूरे के ऊपर टू एज इट इज, ये वाला टू एज इट इज, फोर को लिखा टू की पावर टू, फोर को लिखा टू की पावर टू, ये वाला टू एज इट इज, ये एज इट इज पूरा। बात समझ में आ रही है? ये क्या चल रहा है साथ में, ए की power twelve plus four. All right, चलिए आगे का वर्क देखिए इसके। ए की पावर ट्वेल्व प्लस फोर ये हो गया ए की पावर ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन। यहां देखिए बॉस, टू की पावर फोर, टू की पावर भी कितना हो जाएगा फोर, टू टू जा फोर, टू की पावर फोर इंटू टू की पावर फोर, टू की पावर फोर, टू की पावर फोर, देखो टू टू जा फोर। बात समझ में आ रही है? टू की पावर फोर कर लो, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू सिक्सटीन, फोर की पावर टू कर लो सिक्सटीन, ऐसे भी कर सकते हो आप। तो ये हो गया बेस भी सेम पावर भी सेम, तो पावर में पावर कर दो ऐड, ए की पावर सिक्सटीन। भाई लॉ लगा के मैंने क्वेश्चन कराया, ये लॉ आप ना भी लगाओगे तो भी क्वेश्चन हो जाएगा। फोर की फोर प्लस फोर, टू की पावर एट इंटू ए की पावर सिक्सटीन, टू की पावर एट कितना हो जाएगा भाई, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा eight, sixteen, thirty two, sixty four, sixty four, one twenty eight, two fifty six. ये हो गया भैया टू फिफ्टी सिक्स ए की पावर सिक्सटीन, ये हो गया आपका आंसर। स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में मैंने बहुत सारे लॉज लगाए हैं और एकदम ज़बरदस्त शानदार ये क्वेश्चन था। बिना लॉ लगाए, यहाँ पर अगर आप ये लॉ ना भी लगाएंगे तो भी ये क्वेश्चन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। कैसे सर? देखो टू की पावर फोर सिक्सटीन, एक फोर की पावर टू सिक्सटीन, सिक्सटीन की सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करी टू फिफ्टी सिक्स, ऐसे भी हो जाएगा, जैसा आपको अच्छा लगे वैसा करें। मेरा ऑब्जेक्टिव था कि आपको लॉज लगाने आने चाहिए, क्वेश्चन को, क्वेश्चन को लॉज लगा लगा करना आना चाहिए, इसलिए मैंने ऐसा किया है। ऑल राइट किड्स, जल्दी से इसको नोट कर लो, एकदम शानदार ये क्वेश्चन था बच्चों, बहुत शानदार ये क्वेश्चन था, जल्दी से करो इसको नोट और मुझे कमेंट करके बताइए आप कौन सा मेथड प्रेफर करेंगे इसको करने के लिए। ऑल राइट, चलिए भाई हो गया नोट, अमेजिंग। तो स्टूडेंट्स ये हमने कर लिए लॉज, सारे लॉज हमारे हो गए क्लियर। तो लॉज अगर मैं आपको एक बार समराइज कर दूं लॉज सारे, तो कौन कौन से लॉज मैंने आपको पढ़ाए देख लो जल्दी से। एक पढ़ाया मैंने ये वाला, ए की पावर एम, सारे लॉज मैं आपको बता दे रहा हूं जल्दी से देखिए। ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, ए की पावर एम डिवाइड बाय ए की पावर एन। बेस सेम थी तो पावर ऐड हो गई, मल्टीप्लाई में थे सबको दोनों, ये बेस सेम थी डिवाइड में थे तो पावर सब्ट्रैक्ट हो गई। दो लॉ तो मैंने भाई ये आपको पढ़ाए थे, करेक्ट। और, और बॉस आपको पढ़ाया था एक पावर ऑफ पावर, ए की पावर एम की पावर एन तो ए की power m into n, base कहीं भी बेस नॉन जीरो होनी चाहिए, ठीक है। और क्या पढ़ाया था बॉस? और एक लॉ आपको पढ़ाया गया था, अगर आपको याद हो, बिल्कुल याद है सर, ये वाला सबके लिए वो एप्लीकेबल है, base not equal to zero, correct. और क्या पढ़ाया था भाई? एक लॉ आपको पढ़ाया था बेटा, ए की पावर एम मल्टीप्लाई बी की पावर एम तो ए बी की पावर एम, ऐसे ही डिवाइड में ए की power m divide by B की पावर एम तो ए डिवाइड बाय बी की पावर एम। ऑल राइट, एक लॉ बेटा ये पढ़ाया था, मतलब ये मैंने आपको सारे लॉज पढ़ा दिए प्यारे बच्चों। अब भाई अगली वीडियो क्या होगी? अगली वीडियो होगी एक्सरसाइज टू। एक्सरसाइज टू दो पार्ट में करेंगे, पार्ट वन एंड पार्ट टू, क्योंकि क्वेश्चन तो फाइव ही है, क्वेश्चन तो कम ही है, लेकिन क्वेश्चन के पार्ट बहुत ज्यादा है। तो पार्ट वन पार्ट टू, आधे क्वेश्चन पार्ट वन में कर लेंगे ऑलमोस्ट, आधे क्वेश्चन पार्ट टू में कर लेंगे। पांच क्वेश्चन है तो दो क्वेश्चन पार्ट वन में और तीन क्वेश्चन पार्ट टू में। ऑल राइट, क्योंकि ये पूरी एक्सरसाइज डिपेंड है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट पे। इसलिए भाई ये दो वीडियोस जो मैंने बनाई है, laws of exponent part one, laws of exponent part two, ये दोनों वीडियोस बड़ी इंपॉर्टेंट है। ऑल राइट, ये दोनों वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है इन वाले, इस वाले एक्सरसाइज को करने के लिए। ओके स्टूडेंट्स, तो ये मैंने रिकॉल करा दिया है, इसकी समराइज कर दिया पूरा चैप्टर कैसे कैसे मैंने आपको पढ़ाया गया। ओके किड्स, तो बढ़ते हैं आगे। आगे कुछ नहीं है बेटा, सब कुछ हो गया क्लियर। तो it's time to say good bye. आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कैसी लगी आपको ये वीडियो, कैसे लगे आपको कॉन्सेप्ट, कैसे लगे क्वेश्चंस, आपको समझ में आया या नहीं आया, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना बच्चों। Okay it's kids, it's time to say good bye. But जाने से पहले मेरे पास है आपके लिए information important regarding Magnet Brains. Magnet Brains provide कर रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन मिल रही है, करेक्ट। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। हाई क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री मिल रही है भाई, hundred percent free. All right, KG से लेकर ट्वेल्थ तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री। हर कोर्स सेट में आपको मिलेंगे conceptual videos, ncert questions, daily practice problems, most important questions, top twenty question, top fifty question की सीरीज, लाइव सेशंस जहां पर आप रियल टीचर से रियल डाउट्स अपने डिस्कस कर सकते हो फ्री में। जी हाँ, फ्री में लाइव सेशंस और क्विक रिवीजन वीडियोस, पंद्रह पंद्रह मिनट में पूरा पूरा चैप्टर रिवाइज कर सकते हो, वन शॉट रिवीजन और भी बहुत कुछ मिल जाता है। ये सब कुछ अवेलेबल है CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम। जी हाँ, ये सब कुछ अवेलेबल है CBSE board English medium, CBSE board Hindi medium, UP board, Bihar board, MP board के लिए। और ये सब कुछ आपको मिल जाएगा हमारे तीनों प्लेटफॉर्म पर, हमारी वेबसाइट पर W W W dot Magnet Brains dot com. All right, हमारी वेबसाइट है, वहाँ पर नोट्स भी मिल रहे हैं सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट के। लिंक डिस्क्रिप्शन में क्लिक करिए, पहुंच जाइए वेबसाइट पर, ग्रैब कर लीजिएगा नोट्स। और ये सब कुछ मिल जाएगा हमारी ऐप पर। बहुत शानदार ऐप है भाई, अभी तक अगर आपने नहीं की डाउनलोड तो कर लीजिएगा। जाइए प्ले स्टोर पर, सर्च करिए Magnet Brains, सेम नेम से आपको ऐप मिल जाएगी भाई। बहुत शानदार इंटरफेस है और बहुत जल्दी आपका नेम भी यहाँ पर आएगा। बिल्कुल ऐसे ही Magnet Brains से पढ़ते रहिए और आपका फोटो के साथ आपका नेम यहाँ पर आने वाला है। आने वाले बोर्ड्स में आप भी टॉप करने वाले हैं बच्चों। ओके किड्स, और हमारे यूट्यूब पर तो सब कुछ मिलता ही है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाइए प्लेलिस्ट देखिए और पढ़िए। हिंदी वाली वीडियो, ये हिंदी मीडियम वाली जो वीडियोज़ हैं ये मिलेंगी आपको हमारे दूसरे चैनल पर, नाम है Magnet Brains हिंदी मीडियम। आपका कोई भी जानने वाला अगर हिंदी मीडियम में पढ़ता है तो उसको आप लिंक भेजिए, कहिए सर मैग्नेट ब्रेन खड़ा है तुम्हारे साथ भी, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। और इस वाले को आपने सब्सक्राइब किया ही होगा चैनल को, नहीं किया जल्दी से कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमें फॉलो करिए भाई फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, टेलीग्राम पर, वहाँ भी आपको अपडेट्स मिलती जाएगी। और लाइव की अपडेट्स जो शेड्यूल होते हैं वो आपको कम्युनिटी में मिल जाएगा भाई। कम्युनिटी शॉर्ट्स देखते रहिए चैनल पर। Thank you so much all of you. It's time to say good bye. I am Salik, your maths educator. I will meet you soon in the next class. Next class होगी exercise two. Till that, bye bye, be happy, keep learning, keep growing, keep exploring. Bye bye students.